सापाक्स के संरक्षक हीरालाल तिर्वेदी ने रैली में बड़ी घोशना की जिससे बीजेपी कॉंग्रेस दोनों ही दलों में खलबली मच गई है तिर्वेदी ने कहा कि आगामी 2 अक्टूबर को सापाक्स पार्टी के गठन की अपचारी घोशना की जाएगी सापाक्स पार्टी ने 230 सभी विधानसवा सीटों पर अपने उमीदवार उतारने की बात कही है आगे कहा कि हमारा मुख्य देश है कि आरक्षन को खत्म किया जाए सापाक्स ने एक्ट्रोसिटी एक्ट के शंशोधन और आरक्षन के विरोध में राजधानी भोपाल के कलियासो डेम मैदान में महाकरांती रैली का आयजन किया था सापाक्स की इस महाकरांती रेली में सवन समाच के लगभग 70 से ज्यादा समुदाई ने समर्थन दिया और लाखों की भीड में मैदान में कत्रित होकर विरोध के साथ दिया बता दें कि रैली के समर्थन में करणी सेना, भ्रामन सभा, परशुराम सेना, छत्रिय महासभा, राजपूत सेना, सहित कई संगठन के समर्थन प्राप्थ हुए सापाक्स के हीरालाल तुरुएदी ने सभी पार्टियों पर तंज कसते हुए कहा कि आरख्षन और एक्ट्रोसिटी एक्ट में सवन जांतियों को निशाना बनाये जा रहा है त्रिवेदी ने बड़ा एलान करते हुए कहा कि सापाक्स मधप्रदेश में सभी 230 विधान सवा सीटों पर अपने उवीदवार उतारेगी लगभग 51 जिलों से आए सापाक्स के कारेकरताओं ने सापाक्स और हम है माई के लाल की टोपी पहन कर मुखमंत्री शिवरा सिंग चोहान के आरक्षन पर दिये वियानों का विरोध दर्ज कराया त्रिवेदी ने सरकार की विवस्था पर यह कहकर सवालिया निशान खड़ा किया कि जन्म सिले कर मरने तक आरक्षन की विवस्था कहा तक सही है वही राजपूत करणी सेना के प्रमुख लोकेंद्र सिंग कालवी ने सरकार पर तीखिस प्राहार करते हुए कहा कि जो सवर्णों की बात नहीं करेगा वो सत्ता पर राज नहीं करेगा जातिका तारक्षन और एक्ट्रोसिटी एक्ट के खिलाफ मैदान खचा खच भर रहा भरा रहा वहीं कुछ संगटन के लोगों ने काले कपड़े पहन कर भी विरोध का समर्थन किया वहीं दूसरी और सरकार ने जैमर लगा का इंटरनेट सेवा ठब की बताय जा रहा है क्ट्रेनों का रूट बदला गया जगा जगा बसे रोकी गई ताकि सापाक्स कारेकरता महाकरांती रैली में शामिल ना हो सके सापाक्स का कहना है कि सरकार की इतनी गती रोधों के बावजूद सापाक्स के कारेकरता हजारों की तादात में अपने खुद के वहान और खर्चों पर रैली में पहुंचे सापाक्स का प्रोग्राम बोपाल में हो रहा है यह सी स्ट कानून के विरोद में हो रहा है उनकी धाराओं में आई पी सी में चेंज किया जाए हमें ऐसा कानून नहीं चाहिए बेगलजांच के गरिपतारियों और आर्थी का अधर प्र आरक्षन के लिए लिए लड़ रहे आज जो सपाक्स का करांती रेली और सभा का अविजन भौपाल में किया गया है इसमें पूरे प्रदेश से लाखो सपाक्स के कारिकरता और हमारे सपाक्स के सक्री प्रदेश के कौने-कौने से यहां एकत्रित हुए हैं जिसमें हमारे इंदोर संभाग से हम लोग पूरा सातों जिलों से यहां कम सकम पचास हजार के करीब लोग यहां एकत्रित हुए हैं मजदी प्रदेश शाषन तसा केंद्र शाषन के द्वारा जो एक्रो सीटी एक्ट में परिवर्तन किया गया साथ ही प्रोमोशन में आरेक्षन का जो मुद्ध हमारे वर्सों से चल रहा था मुद्ध को उनके द्वारा निराकरत ना करते हुए सुप्रीम कोर्ट और इसमें उल्जाने के कारण आज पूरे प्रदेश में सवन अल्प संक्यक एवं पिछड़े वर्ग के लोग प्रताडी से माननी मुख्यमंत्री ची के द्वारा अभी तक इसका निराकरत नहीं किया है वही आक्रोष के रूप में यहां प्रकाट हो रहा है यहीं इसका समय रहेते ज्यान नहीं दिया तो आगामी चुना में उनको प्रेणाम भुगत नवहां प्रेयास किया रहा है उसके बाद भी लोग रास्ता बजल करके यहां पहुच रहा है यह थी हमारे साथ सपाक से के कारकरता जिन्होंने आरोफ लगा है मुखमंदी शिवरा सिंग्चाओहान के उपर कि इनके गाड़िया रोकी जा रही है और एक्ट और प्रमोशन में आरचन को लेकर जो भी बंदी से लगाई जा रही है वो गलत है इस वक्त हम मौजूद है सब्सक्राइब के बात करते हैं कि अजय अब करता है कि लोग आपने स्वेक्षा से सभी जगे से आए हैं बोला जा रहा है कि जैमर भी लगाए गए हैं नेट प्रोडिक्शन के लिए इसे ताकि चीजे बढ़ा ही नाजा सकी आप देख सकते हैं मैं हाया है जाते हैं से कहना चाहते है कि आरतिक नेती के आधार पर आरक्षन को वेश किया जाए और सोचे शंब्यें कि कि बीना सोचे समझे किसी को भी जेल में डाल दिया जाए इसको क्या जाए बात हार सोसे उन से ये विंती है ये बैतूल जिले से आई हैं और इहां से आगाज कर रहे हैं भोपाल से हम है माई के लाल और हम सिवराज सरकार जो भी आर्चन गोदी और एस ये श्टेक लेकर आए उन पार्टियों को उखार फैंकेंगे और ये एक महा करांती है आज आप देश सकते हैं इतनी धूप होने के बाद भी आज यहां पर महलाओं का पुर्सों का जो सेलाव उम्रा है संके देता है कि अब प्रदेश में सपाक की सरकार होगी इनका साब कहना है जो सिवराज सिंचाहां समद्धे मतमुक मति सिवराज सिंचाहां ने जो माई के लाल कुबर्ड का यूज किया था वो लोगों को आगात पहुंचा रहा है सपाक सजोंगी सवर्ड और पिछरावर बढ़कों के साथ जो अन्य की है सर्बोज चन्यालय का जो आगाला कानून को बदले का जो दुस्ताष किया इसलिए और हम उनको कहना चाहते है कि आगामी बिदान सवाम है हम मामा तेरा अंत करने वाले हम माई किलाले बीजेपी सरकार के खिलाप ये नारे बाजी हो रही है साथ ही कांग्रेस ने जो साथ नहीं दिया है सपाक्स का उसके खिलाबी नायर बाज़े रही है आई आप हम अगली बात करते हैं देखते हैं क्या बोलना है आप बताई हूं और मैं यह बताना चाहती हूं कि हमारा अन्य एस्टी से कोई जगड़ा नहीं हम तो सब भाई- ज़ा वहाई हम हारी भारत देश को कि तुप्रे करकर करके यह अपने घर बढसा हूं और यह स्बु스타र से बता देरा चाहते हैं कि लड़ने के लिए रुप्वल्पर हूं कि पिछक्र अभी भी समय हैं सरकार सुधर जाए और सबीकों लाल बताती है तो एकी तौहल में तौह ना शुरू करें सरकार अभी समय लोगों कहना है कि हम आपस में लड़ना चाहते लेकिन यह बीजेपी जो नेता होते हैं जो नेता गीरी चलते हैं लोगों को लड़ाया जाता है फूल एक है फिर कैसा बेज़वाओ क्यमा में तरु यादर साथ सत्यम करमाता का लिज़ भौपाल